इधर आइए थोड़ा कैमरा लेके।
लेने में दिक्कत होता है, पानी पीने में दिक्कत होता है और ऐसे पूरा घर उर में पूरा एकदम कचरा फैल जाता
हम लोग को पूरे ज़मीन चला गया धूल खा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
वो अपना आदमी को लगाता है परिवार को लगाता है ठेकेदारी लेता है।
जिस दिन में कपड़ा भी सही से नहीं पहन पाते हैं। अच्छा जिस दिन में अथी हवा चलता है उस दिन में घर में नहीं रह पाते।
हम लोगों को अभी तक एक ज़मीन गया फिर भी हम लोग को किसी को अभी।
लाभ नहीं मिला। अमित महतो पसंद नहीं है क्या है
नहीं, उनको कमी नहीं किया कुछ।
जैसे वो जो बोले हैं वो बात में तो अटल रहे नहीं तो हमको क्या देंगे? मतलब हम लोग को इनसे कोई लाभ ही नहीं मिला हम लोग तो वोट क्या देंगे उनको हम लोग?
पंद्रह साल अमित कुमार यादव जो विधायक रहे वो मेरे क्षेत्र में क्या किए? सबसे
हम लोग को कुछ लाभ नहीं मिल रहा।
कुछ नहीं हो रहा। डस्ट आ रहा।
मतलब जिसका जिसका ज़मीन गया उसको कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा बाकी जो बाहर से जनता मतलब बाहर से जो लोग आके काम कर रहे हैं उसको प्रॉफिट हो रहा है। और जो ज़मीन जिसका गया उसका तो मतलब बीमार हो रहा है तो कुछ ना कुछ मतलब प्रॉब्लम हो ही रहा है। बाकी हम लोग को तो रोज़गार तो मिला नहीं कि वो प्रॉब्लम तो है लेकिन मेन प्रॉब्लम आदमी को बच्चे बीमार हम लोग मतलब जनता लोग बीमार हो जा रहा है बार बार और कोई टाइम पे लग रहा है हमको अपना गाँव छोड़ना पड़ जाएगा ये प्लांट के चक्कर में।
और कोई रोज़गार मिलता है तो सिर्फ़ दूसरा गाँव को मिलता है अगल बगल को मिलता है। हम लोग जिस टाइम में रह, रहने वाला उन लोग को कोई रोज़गार नहीं।
अभी वर्तमान में यहाँ का जो विधायक है अमित यादव जी हैं, जो कि bjp से हैं। पहले वो निर्दलीय आए थे, अभी bjp में। तो उनको उनका काम कैसा लगा? barkattha vidhansabha में क्या माहौल चल रहा है, क्या मुद्दा पर अगर चुनाव होगा? क्या हम मौजूद हैं barkattha vidhansabha क्षेत्र के अंतर्गत। गांव का नाम मुझे पता नहीं है, गांव का नाम पूछ लेते हैं।
ढोटोला।
डहू टोला। डहू टोला में हम मौजूद हैं, डहुआ टोला में हम मौजूद हैं। माफ कीजिएगा थोड़ा प्रोनाउंसिएशन गलत हो रहा है। डहुआ टोला। देखिए यहाँ जनता जो है, जनार्दन जी आए हुए हैं। बता दें कि विधानसभा आगामी चुनाव होने वाला है, इसके लिए सरगर्मी बढ़ गई है। जनता लोग से बात करते हैं कि barkattha vidhansabha में क्या माहौल बन रहा है, आइए बात करते हैं। इधर आ जाइए थोड़ा सा। क्या नाम हुआ आपका?
सुरेश रविदास।
आप यहीं से हैं?
हाँ, यहीं पर।
barkattha vidhansabha में क्या माहौल चल रहा है, क्या मुद्दा पर अगर चुनाव होगा, क्या मानना है आपका?
चुनाव तो होगा, ठीक है, लेकिन पहले जो बोला था मेरा यहाँ barkattha vidhansabha का नेता लोग जो था बोला था वो बिजली माफ करेंगे तो इस्तीफा हम दे देंगे।
हाँ।
जो कोई भी जो भी आया तो बिजली और सब माफ कर दिया वो हर चीज का।
हाँ।
और नेता बोलते इस्तीफा ले लीजिए, इस्तीफा कहाँ लिया उन लोग? और इसी काहे किया? हम लोग धूल में भी खा रहे हैं, दूसरा जगह का दूसरा जगह के आके हमरा ठीक कर रहा है, मेरा नौकरी कर रहा है प्लांट में, हम लोग घर में बैठ के खा रहे रह रहे हैं।
हम्म। मतलब स्थानीय लोगों को नौकरी नहीं दिया जा रहा है।
नहीं मिल रहा, हमारे गांव का नौकरी कहीं नहीं मिल रहा है।
हम्म।
हैं? हम लोग जमीन जा रहा है, वहां से हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, हम लोग बैठे हैं।
हाँ। तो ये तो ये चुनाव में ये बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा।
हाँ, मुद्दा रहेगा।
हाँ।
जो हम लोग के प्लांट में लगा अगर काम करेगा उसमें एकदम चलेंगे हम लोग।
हाँ। तो ये आपकी मानना है और ये मुद्दा पर वोट होंगे। चाची लोग आप क्या कहना चाहेंगे, क्या मुख्य मुद्दा है इस क्षेत्र में, क्या माहौल है वोट का, ये भी जरा बताइए।
माहौल तो यही चल रहा है कि हमारे मतलब हम लोग मेन हम लोग सरकार मतलब जो सरकार है सो हम लोग का बिजली बिल माफ़ किया है केसीसी लोन जो जनता लिए थे वो भी माफ़ किया है।
हाँ। हाँ हाँ।
अबू आवास दिए जनता लोग को।
हाँ।
और क्या कहते हैं ये मैया सम्मान योजना का जो पेंशन लेडीज़ लोग को मिल रहा है वो इसके लिए हम लोग तो बहुत खुश है अभी।
हाँ हाँ।
लेकिन क्या कहते हैं हम लोग का मेन जैसे कि हम लोग घर में जो हम लोग हम लोग को जो आदमी लोग है सो जैसे कि प्लांट में हम लोग खुद का ज़मीन गया है लेकिन हम लोग को जो
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ थोड़ा शांत रहिएगा थोड़ा आप लोग शांत हाँ हाँ बोलिए।
हम लोग का ज़मीन गया प्लांट में लेकिन हम लोग का मतलब कि रोज़गार नहीं मिला है वहाँ पे। बाहर के आदमी लोग आप पे आके यार काम कर रहे हैं लेकिन हमारे घर के जो हम लोग का ज़मीन जिसका गया है वो लोग को वहाँ पे रोज़गार नहीं मिला।
हाँ।
हम लोग का मतलब मेन मुद्दा यही चीज़ है।
अभी वर्तमान में यहाँ का जो विधायक है अमित यादव जी हैं जो कि bjp से हैं। पहले वो निर्दलीय आए थे अभी bjp में। तो उनको उनका काम कैसा लगा पाँच साल में?
वो उनका काम तो हम लोग को पसंद बिल्कुल नहीं आया। वो बोले थे कि हम लोग जैसा प्लांट में हम लोग का ज़मीन गया तो वो रखे थे मुद्दा कि जिसका ज़मीन गया प्लांट में हम उन लोग को नौकरी दिलाएँगे लेकिन दिलाए नहीं बिल्कुल भी।
हम्म। अच्छा जो वो मुद्दा वादा करके आए थे जिन जिन मुद्दों का काम नहीं किया।
वो मतलब अटल काम नहीं किया। वो मतलब जो बात रखे उस पर अटल रहे नहीं वो।
हाँ तो अब इस चुनाव में क्या माहौल है?
माहौल ये है कि हम बस जानकी प्रसाद यादव को ही वोट देंगे।
मतलब आप लोग सीधा सटीक सवाल कर रहे हैं जवाब दे रहे हैं कि जानकी प्रधान माहौल बन रहा है।
हाँ वो हम लोग का वोट उनको जाएगा।
आपका ये मानना है आपका आपका क्या मानना है?
हाँ हाँ।
वही जानकी यादव को जानकी यादव को वोट देंगे।
क्या मुद्दा है इधर? अच्छा जानकी यादव।
हाँ।
क्या अमित महतो पसंद नहीं है क्या है मतलब?
नहीं उनको कमी नहीं किया कुछ।
जैसे वो जो बोले हैं वो बात बता अटल रहे नहीं तो हमको क्या देंगे?
हाँ।
मतलब हम लोग को इनसे कोई लाभ ही नहीं मिला हम लोग तो वोट क्या देंगे उनको हम लोग?
नहीं मिल रहा है हम लोग को।
मतलब जो वादा करके आए थे वो पूरा नहीं कर रहा।
मुक नहीं किए बस वादा करके मुकर गए।
नहीं हुआ।
इसी वजह से आप लोग नाखुश हैं।
है ना खुश हैं।
अच्छा अभी वर्तमान में झारखंड सरकार जो है jmm और कांग्रेस की सरकार है वो सरकार को लेकर के क्या सोचते हैं? क्या लाभ मिल रहा है झारखंड सरकार का?
लाभ तो मिल रहा है।
क्या क्या मिल रहा है?
लाभ यही मिल रहा है कि अभी जो आदमी चाह रहा है वो हो रहा है थोड़ा बहुत।
क्या मैया सम्मान योजना आप लोगों के लिए सबसे बड़ी जो है योजना चलाई जा रही है उसका लाभ मिल रहा है आप लोगों को?
हाँ लाभ तो मिल रहा है हम लोग का।
हाँ मिल रहा है।
जैसे हम लोग को इसकी
कितना महीना पैसा आया?
एक हज़ार।
हम्म।
हर महीने एक हज़ार इसके हम लोग आर्थिक स्थिति में सपोर्ट कर रहे हैं। अभी हम लोग का तो बहुत कुछ हेल्प हो रहा है हम लोग का।
हेल्प हो रहा है आपको आता पैसा?
हाँ। हाँ आता है।
आपका आता है?
हाँ।
सबका आ रहा है।
दूसरा महीना का आया है।
अच्छा दूसरा महीना का आया है मतलब ये योजना कारगर है।
हाँ।
चलिए तो मतलब आप लोग धन्यवाद देना चाहते हैं मंत्री लोग को ये मुख्यमंत्री जी को इस चीज को लेकर के।
हाँ। हाँ।
चलिए बहुत बढ़िया इधर थोड़ा बात कर लेते हैं। आप आप क्या कहना चाहेंगे इस माहौल इस चुनावी माहौल को लेकर के?
अब बोल को दीदी अब की बोलबो भैया।
अच्छा सब ये सब जो बोलखिन वही बोलबो।
हाँ हाँ।
हाँ आपके थोड़ा सा आइए आपको मिला ना मैया सम्मान योजना वाला पैसा?
मिला है।
कितना महीना आया पैसा?
एक हज़ार रुपया आया है।
एक हजार रुपया आया। कै महीना आया?
दो महीना आया है।
अच्छा एक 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 नहीं आया आपका मतलब सबका नहीं आया।
नहीं। ना हमर खाली ना अइले सबके गइले।
अच्छा कोई कागजी कोई प्रॉब्लम था क्या?
क्या जन क्या हुआ।
मेरा एक बार आया फिर दूसरा किस्ती नहीं आया।
चलिए तो ये दूसरा किस्त नहीं आया है।
ना दूसरा किस्ती नहीं आया।
तो मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि पूरा आ रहा है तीन महीना आ गया।
नहीं मेरा नहीं जो है चौबीस को
हाँ?
दूसरा किस्त आया है।
दूसरा किस्त है।
दूसरा
हाँ जी।
जैसे किसी का दूसरा किस्ती आया है किसी को नहीं आया है।
किस्त आ गया और तीसरा बहुत लोग को मिल गया।
अच्छा, किसी किसी का दूसरा किस्त आया?
हाँ दूसरा तो किसी किसी का आया किसी को नहीं आया।
किसी का नहीं आया। तो देखिए ये महिलाएं हैं, barkattha vidhansabha क्षेत्र की महिलाएं हैं, इनका पूरा मुखरता से यही कहना है कि जो अमित यादव जी वादा करके आए थे उन्होंने पूरा नहीं किया, जिसके वजह से ये नाखुश हैं। आइए और भी लोग हैं, इधर बात करते हैं। देखिए जनता जनार्दन और भी है। थोड़ा दादाजी कहाँ से हैं आप?
यही से।
अच्छा, आप स्थानीय हैं। इधर का स्थानीय मुद्दा क्या है? क्योंकि मुद्दा हर जगह का अलग अलग होता है, पूरा झारखंड में अलग अलग क्षेत्र के मुद्दा अलग अलग है। आपके क्षेत्र का क्या मुद्दा है?
देखिए मुद्दा हमारा यही है, पंद्रह साल हुआ अमित यादव जीता, हम लोग को पूरे ज़मीन चला गया, धूल खा रहे हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
वो अपना आदमी को लगाता है, परिवार को लगाता है, ठेकेदारी लेता है।
हम्म।
हम लोगों को अभी तक एक ज़मीन गया फिर भी हम लोग को किसी को अभी नहीं मिला, खाली ज़मीन गया।
लाभ नहीं मिला, खाली जमीन गया।
उस पर कहे बाजी हम लोग गए वहाँ, उसको कहें, कहता है कि करेंगे, फिर भी अपने ही आदमी को घुसाता है, फिर भी अपने आदमी घुसाता है, हम लोग को नज़र उठा के देखता नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा, स्थानीय लोगों का बुरा हाल है इस क्षेत्र में।
वो एकदम बुरा हाल है।
हाँ।
इसलिए हम लोग उनको नहीं चाहते हैं, हम लोग को जिसको विश्वास है उस पर हम लोग तैयार हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा, ये इनका प्रतिक्रिया रहा। आपका क्या प्रतिक्रिया? आप बोल चुके हैं। इधर आ जाइए चाचा जी आप। अच्छा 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 अच्छा।
सर एक बार महिला लोग और बोलना चाहते हैं, उनको बुलाइए।
हाँ, महिला लोग, क्या आप लोग को कोई बच गया था कोई बयान क्या?
ऐसा कह रहे हैं सर हम लोग का डस्ट बहुत उड़ता है और बहुत सब चीज़ सांस लेने में दिक्कत होता है पानी पीने में दिक्कत होता है और ऐसे पूरा घर उर में पूरा एकदम कचरा फैल जाता है।
हाँ। हम्म।
जिस दिन में कपड़ा भी सही से नहीं पहन पाते हैं।
हम्म।
अच्छा जिस दिन में अथी हवा चलता है उस दिन में घर में नहीं रह पाते हैं। पूरा इस तरह एकदम कचरा फैल गया है डस्ट वाला।
इसका सॉल्यूशन होना चाहिए।
हाँ।
क्या मतलब समस्या आता है घर में बार बार कचरा भर जाता है?
हाँ।
कचरा तो भरने के वो प्रॉब्लम तो है, लेकिन मेन प्रॉब्लम आदमी को बच्चे बीमार, हम लोग मतलब जनता लोग बीमार हो जा रहा है बार बार, और कोई टाइम पे लग रहा है हमको अपना गांव छोड़ना पड़ जाएगा ये प्लांट के चक्कर में।
और कोई रोज़गार मिलता है तो सिर्फ़ दूसरा गाँव को मिलता है अगल बगल को मिलता है। हम लोग जिस टाइम में रह, रहने वाला उन लोग को कोई रोज़गार नहीं मिलता।
मतलब ये प्लांट खुलने से स्थानीय लोग त्रस्त हैं, उनको ये फायदा नहीं मिल रहा है,
हाँ।
नहीं
नहीं कुछ नहीं मिल
बल्कि
मिल रहा है।
रहा।
उनके मतलब नुकसान जो है नुकसान हो रहा है,
है ना बहुत नुकसान हो रहा है और हम लोग को कुछ लाभ नहीं मिल रहा।
कुछ नहीं हो रहा, डस्ट आ रहा है,
दूसरा दूसरा आदमी के घुसा रहा है और यहाँ जो रहवैया है उनको दे, नहीं दे रहा है।
मतलब जिसका जिसका जमीन गया उसको कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा, बाकी जो बाहर से जनता मतलब बाहर से जो लोग आके काम कर रहे हैं उसको प्रॉफिट हो रहा है। और जो जमीन जिसका गया उसका तो मतलब बीमार हो रहा है तो कुछ ना कुछ मतलब प्रॉब्लम हो ही रहा है। बाकी हम लोग को तो रोजगार तो मिला नहीं, और जो प्रॉब्लम बाकी जो तबीयत खराब है ये है वो मतलब एक से एक प्रॉब्लम हो रहा है डस्ट की वजह से।
प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, है ना?
हाँ।
आपका भी वही समस्या है, मतलब ये क्षेत्र का भी वही समस्या है पूरा सबसे बड़ी।
हाँ वही समस्या है।
देखिए इनका भी यही कहना है कि जो इस प्रॉब्लम को जो सॉल्यूशन करेगा हम लोग उसके साथ हैं। बिल्कुल आप लोग साथ हैं उसके, जो इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करेगा।
हाँ। हाँ साथ है। हाँ।
कहना है पंद्रह साल अमित कुमार यादव जो विधायक रहे वो मेरे क्षेत्र में क्या किए, सबसे बड़ी सवाल है।
हम्म, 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 बड़ी सवाल, बड़ी सवाल है। हाँ, हाँ,
इधर आइए थोड़ा कैमरा लेके। पाँच साल जो जानकी प्रसाद विधायक रहे वो एक तो यहाँ पे डहुआ टोल
हम्म, हम्म, हाँ,
जानकी प्रसाद यादव अम्बेडकर भवन दिया डहुआ टोल में।
अच्छा। हाँ हाँ।
पंद्रह साल जो अमित कुमार यादव जो डस्ट उड़ रहा है इतना, प्लांट नहीं बैठा था वहाँ, बांझेडी उसको नाम रख दिया बांझेडी, ठीक है।
हम्म। हम्म।
पंद्रह साल जो रहे विधायक जो वो पहले बोल रहे थे कुछ नहीं उड़ेगा, कुछ नहीं होगा, कोई कुछ नहीं होगा, समझे।
हम्म। हम्म। कोई समस्या नहीं होगा। हम्म।
पूरा डस्ट उड़ रहा है वहाँ पे, पूरा हम लोग को कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं, सिर्फ हम लोग को डस्ट मिल रहा है।
हम्म। हाँ।
नौकरी जमीन गया है, हम लोग को जमीन गया है, नौकरी हम लोग खोज रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हम लोग को, हम तो बोल रहे हैं हम पढ़ा लिखे नहीं, हमको इतनी में दीजिए नौकरी, लेकिन बाहर से आदमी मंगा के लगवा रहा है, पैसा लेके, चाहे कुछ भी लगवाए वो।
हम्म। और ये और, और आरोप है कि अपने रिश्तेदार वालों को लगा रहे हैं, अपने जान पहचान के लोगों को लगा रहे हैं, ये आरोप है वो।
हाँ, उस सब को लगा रहे हैं, ठीक है, अपने भाई को दे रहा है वो लेने के लिए प्लांट के अंदर बाहर कहीं भी।
को लेकर के जो है, हम्म।
बहुत समस्या, बहुत समस्या।
तो देखिए यह डहुआ टोल है और इनका साफ-साफ बयानों से पता चल रहा है कि अमित यादव जो वर्तमान के यहाँ विधायक है, उनके जो मुद्दे थे, वादे थे, वो पूरा नहीं हो पाए। उन्होंने बताया जब कंपनी खुल रही थी, जब खदान खुल रहा था, तो उन्होंने बताया था कि आप लोगों को यहाँ से फ़ायदा होगा, ना कि नुकसान होगा। और अब जो है इन लोगों को नुकसान हो रहा है, डस्ट को फेस जो है सामना करना पड़ रहा है, डस्ट बार-बार घर में भर जा रहा है, पूरा समस्या ही समस्या है। बच्चे लोग बीमार पड़ जाते हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है और स्थानीय मुद्दा जो है यहाँ का यही है।